Hello welcome back to my YouTube channel. तो आज हम जानने वाले Y12S के बारे में। दरअसल ये फ़ोन में प्रॉब्लम अगर आपके पास आया no display light या तो नो graphics, तो ये वीडियो उसी के लिए। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जाते हैं हमारे डिस्प्ले कनेक्टर की पूरी नीचे की जो लाइन है ये आपको चेक कर लेनी है। अगर ये नीचे की एक भी लाइन, ये जितनी भी दिखाऊँ मैं, ये अगर जी आर वैल्यू नहीं दिखा रही है तो आपका डिस्प्ले नहीं आएगा। और ये कनेक्शन गए हैं पूरे के पूरे सी पी यू में, इसके बीच में एक भी कंपोनेंट यूज़ नहीं हुआ है। ये डायरेक्ट ही सप्लाई हमारा सी पी यू में गया हुआ है। तो देख लीजिए कुछ इस तरीके कनेक्शन है, तो ये आपको अच्छी तरीके से चेक कर लेना है। और ये आगे के जो दो पॉइंट गए हुए कनेक्शन हमारे यहाँ गए हुए, ये वाली चार्जिंग आईसी के थ्रू होते हुए आ रही है, दो पावर सप्लाई, ये भी आपको चेक कर लेने हैं, ठीक है। तो अभी हम आ जाते हैं हमारे काय पे, इसके अंदर ये, ये जो डिस्प्ले को पावर दे रही है हमारी पावर आईसी, ये देख लीजिए यहाँ से एक वोल्टेज आ रहा है और ये सप्लाई भी हमारा सीपीयू से आ रहा है। तो ज़्यादातर कनेक्शन सीपीयू से है और तीन कनेक्शन बाहर से लगे हुए हैं। तीन कनेक्शन पावर के में से आए हुए, एक ये वाली लाइन वन पी एट लाइन आई हुई है हमारी पावर से। तो अब आ जाते हैं हमारे डिस्प्ले लाइट कनेक्शन के ऊपर। तो ये आ गया हमारे डिस्प्ले लाइट कनेक्शन पे। अगर आपके फ़ोन में डिस्प्ले लाइट नहीं आ रहा है तो आपको ये सभी स्टेप फॉलो कर लेनी है। सबसे पहले आपको आ जाना है ये ऑरेंज वाली हमारी जो ट्रैक है, ये मेन ट्रैक है डिस्प्ले लाइट की, और ये रजिस्टर्ड के थ्रू होते हुए कैपेसिटर के थ्रू होते हुए डाइवर्ट में गई है। तो ये रजिस्टर्ड कई बार ख़राब हो जाते हैं, कई बार ये दोनों में से कैपेसिटर कुछ ख़राब हो जाते हैं, तो ये आपको अच्छी तरीके से चेक कर लेना है। अगर इनमें से एक भी चीज़ ख़राब हुई होंगी तो आपका डिस्प्ले लाइट ऑन नहीं होगा। अगर उसके बाद में भी अगर आपका पावर नहीं आ रहा होगा यही आईसी से, तो भी डिस्प्ले लाइट ऑन नहीं होंगी। तो आपको ये सब चीज़ें अच्छी तरीके से चेक कर लेनी है। तो चलिए मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.